नमस्कार किसान भाई, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सब मस्त होंगे, अपने काम को लेकर मस्त होंगे। दोस्तों, जब भी हमारी फसल पर किसी भी प्रकार के इंसेक्ट का अटैक होता है तो हम दो प्रकार से उपचार उसका करते हैं। एक तो स्प्रे के माध्यम से करते हैं हम, वो भी रासायनिक और जैविक तरीके से, ठीक है। स्प्रे भी हम दो प्रकार से ले सकते हैं, जैसे कि हम जैविक में नीम ऑयल वगैरह का स्प्रे जो लेते हैं वो जैविक नियंत्रण हमारा कहलाता है। दूसरा हम जो है इसके लिए जो है रासायनिक उपचार करते हैं, जैसे अगर वाइट फ्लाई का कंट्रोल का आपको करना है तो आप एसिटामिप्रिड वगैरह का या इमिडा का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन हम वहीं अगर हम बात करते हैं जैविक नियंत्रण में तो काफ़ी हद तक ऐसे इंसेक्ट हैं जिनका हम नियंत्रण जैविक रूप से कर सकते हैं, मगर हमें उसकी जो जानकारी है वो नहीं हो पाती। हम जैविक नियंत्रण में ट्रैप के बारे में चर्चा करेंगे कि ट्रैप कितने प्रकार के होते हैं और उनका उपयोग हम कैसे करते हैं, किन किन इंसेक्टों में वो कामगर होते हैं, जानकारी हम इस वीडियो में लेंगे। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं हूँ राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agro Jeevan बातें किसान की। यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। और यदि ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और यह जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों को पहुंचे इसलिए आप वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों, मुख्यतः जो है चार प्रकार के ट्रैप पाए जाते हैं। सबसे पहला जो होता है वो होता है स्टिकी ट्रैप, दूसरा होता है pheromen ट्रैप, तीसरा होता है लाइट ट्रैप और चौथा होता है fruit fly trap, ठीक है। तो ये चार प्रकार के ट्रैप मुख्यतः मार्केट पर आपको मिल जाते हैं बड़ी आसानी से। यदि आप ऑफलाइन आपको मिलता है तो ठीक है, नहीं तो ऑनलाइन आप सर्च करेंगे तो आपको बड़े आसानी से ये मिल जाएंगे। तो अब हम विस्तार से जानते हैं कि हम जब ट्रैप का इस्तेमाल करें तो हमें किस इंसेक्ट के लिए कौन सा ट्रैप का इस्तेमाल करना पड़ता है। सबसे पहले हम स्टिकी ट्रैप की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, स्टिकी ट्रैप में मुख्यतः दो प्रकार के स्टिकी ट्रैप पाए जाते हैं, एक तो नीले कलर में और एक होता है हमारा पीले कलर में। तो जो पीले कलर का जो ट्रैप होता है, यहाँ पर एक ग्लो लगाई जाती है और ग्लो लगाने के बाद आप इसको जो है इस तरीके से टांग सकते हैं, ठीक है, किसी भी फसल पर आप टांग सकते हैं। तो जो पीले कलर का जो ट्रैप होता है वो मुख्यतः वाइट फ्लाई, माहो और भी जो बारीक इंसेक्ट होते हैं उनके लिए इस्तेमाल करते हैं। हालांकि कोई भी इंसेक्ट इस पर अटैक करने के बाद जो है वहीं पर चिपक जाता है, ठीक है, वो एक प्रकार से अटैक होता है वहाँ पर, यानी कि आकर्षित होता है पीले कलर को देखने के बाद, तो वहाँ पर जाता है वो, उसमें जो ग्लू लगी हुई होती है वो वाटरप्रूफ होती है, यानी कि एक बार जो ग्लू आप लगा देते हैं तो कितनी भी बारिश आती है तो वहाँ पर जो है उसका नुकसान नहीं होता है, ठीक है। दूसरा इस पर एक नुकसान ये होता है कि अगर धूल ज़्यादा है तो फिर इसका धूल वहाँ पर, मिट्टी वहाँ पर जम जाती है तो फिर उसकी जो चिपचिपाहट है वो कम हो जाती है वहाँ पर, तो तभी कुछ नुकसान होता है, खासकर गर्मियों के दिनों पर। बारिश के दिनों में और ठंड के मौसम में जब आंधी तूफान नहीं चलती है तो स्टिकी ट्रैप काफ़ी कामगार होते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो हमारा नीले कलर का जो ट्रैप है वो किस काम आता है। तो नीले कलर का ट्रैप अधिकतर जो है थ्रिप्स के लिए काम आता है, क्योंकि थ्रिप्स जो है नीले कलर की तरफ अटैक होता है। तो इस तरीके से हम जो है वाइट फ्लाई, माहो और थ्रिप्स का कंट्रोल कर सकते हैं, कंट्रोल भी कर सकते हैं। और दूसरा ये कि शुरुआती स्टेज पर यदि आपकी फसल पर अटैक होने वाला है तो आपको जो है एक सूचना मिल जाती है कि आपकी फसल पर इस इंसेक्ट का अटैक हो चुका है। जैसे ही आप उसको देखते हैं ट्रैप को जो आपने लगाए हुए अपनी फसल पर, तो आपको देखने के बाद पता चल जाता है कि आपकी फसल पर जो है वाइट फ्लाई का अटैक है और है तो कितनी मात्रा पर है, ठीक है। उसके जहाँ पर जो चिपकते हैं वहाँ पर उसकी संख्या आप देखने के बाद ये अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इस तरह के दोस्तों स्टिकी ट्रैप काम करता है। इसकी जो मार्केट में कीमत है उसके हिसाब से प्रति एकड़ का जो खर्चा है वो लगभग 200 से 300 रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से आपको आएगा। इसकी जो ट्रैप हम जो लगाते हैं वो लगभग 10 से लेकर 20 तक ट्रैप आप लगा सकते हैं। जैसे आपने मान लीजिए 15 ट्रैप पीले कलर के लगा लिए हैं तो आप 5 ट्रैप जो है उसमें नीले कलर के लगा देते हैं, तो जो कई प्रकार के इंसेक्ट हैं वहाँ पर अटैक हो जाते हैं। तो अब हम जानते हैं कि pheromen trap, pheromone trap मुख्यतः जो है दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है सुरंगनुमा, जो कि आप मेरे पीछे देख सक रहे हैं, ये है लीफ माइनर के लिए, ठीक है। दूसरा होता है हमारा फनल वाला ट्रैप। फनल वाला ट्रैप यानी कि एक प्रकार की प्लास्टिक होती है नीचे, वहाँ पर जो है उसकी जो फिफली होती है इंसेक्ट की, वो वहाँ पर उसकी नर मक्खी और मादा मक्खी जो होती है वहाँ पर अटैक होने के बाद जो उस पर इकट्ठी हो जाती हैं और वहाँ से निकल नहीं पाती हैं। तो दो प्रकार के मुख्यतः ट्रैप पाए जाते हैं, जिनकी इमेज जो है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं ये लीफ माइनर के लिए ट्रैप है और इसको हम सुरंग नंबर ट्रैप कहते हैं। यहाँ पर जो है लीफ माइनर के लिए हमने जो मक्खियों की गंध के लिए एक कैप्सूल अंदर लगाई हुई जो कि आप लाल कलर की देख सकते हैं, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ। तो इस तरीके से ये कैप्सूल पाउच में आती है। ये जो कैप्सूल है आपको लगभग 50 से लेकर 60 रुपये में आपको ऑनलाइन मिल जाएगी और इस ट्रैप की जो कीमत है वो लगभग 20 रुपये में आपको मिल जाएगा। तो लगभग 70 से 80 रुपये में आपका एक ट्रैप तैयार हो जाता है। यदि आप लीफ माइनर के लिए इसका उपयोग करते हैं तो लगभग आपको 10 ट्रैप जो है टमाटर पर उसके लगाने चाहिए। टमाटर पर भी लगा सकते हैं आप और दूसरे जो लीफ माइनर के लिए आप जहाँ जिस फसल भी लगाना चाहते हैं आप वहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो है ये ट्रैप काम करता है, उसकी ये कीमत भी हुई तो कम से कम आपको 10 लगाना पड़ेगा, तो उससे लीफ माइनर काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाता है। टूटा फ्रूटा जो पिछले साल काफ़ी तबाही मचाई थी, यदि आप इस ट्रैप का इस्तेमाल करते हैं तो शुरुआती स्टेज पर उसको फिफलियों को यदि आप एडल्टों को पकड़ पाते हैं तो आप देखते हैं कि उनकी जो संख्या की वृद्धि होने वाली है उसको आप वहीं पर रोक देते हैं, क्योंकि जब उनकी जो जनसंख्या वो बढ़ नहीं पाएगी तो आपका जो अटैक है वो कम होगा और दूसरा आपकी फसल पर नुकसान भी कम होगा। इसके बाद दोस्तों दूसरा प्रकार का जो ट्रैप होता है pheromen trap में, वो होता है जो प्लास्टिक नीचे लगी हुई थी जिसकी इमेज आप देख सकते हैं, तो उस पर भी इसी तरीके के कैप्सूल हम लगाते हैं। खासकर बैगन की फसल के लिए ये मुख्यतः काम पड़ता है और दूसरे इंसेक्ट के लिए भी काम पड़ता है, मगर बैगन के लिए मैं आपको खासकर बता देता हूँ कि बैगन में इसी तरीके के pheromen trap का इस्तेमाल करते हैं। आपने जैसे मेरे पिछले वीडियो पर भी देखा है, मैं इसका इस्तेमाल काफ़ी हद तक करता हूँ अपनी फसल पर। तो हम देखते हैं कि बैगन पर जो रासायनिक नियंत्रण हम करते हैं उससे कहीं सस्ता वो नियंत्रण पड़ता है, ठीक है। यदि एक बार आपने लगा लिया उसको तो पंद्रह दिनों के लिए आपका ये काम हो जाता है। पंद्रह दिन तक आपको जो है इसको बदलना नहीं पड़ता, पंद्रह दिनों के बाद इसको फिर आपको बदलना पड़ता है। पंद्रह से बीस दिनों के बाद इसका जो महक है वो कम हो जाती है, इसके बाद आपको बदलना उसके लिए पड़ता है। अब हम बढ़ते हैं हमारे तीसरे पॉइंट की तरफ। तीसरा पॉइंट है दोस्तों light trep. Light trep में दोस्तों हम क्या काम करते हैं कि एक किसी प्रकार का पात्र लेते हैं गोल, जिसमें हम पानी रख देते हैं और पानी पर थोड़ा सा ऑयल या केरोसिन हम उसमें डाल देते हैं और ऊपर एक बल्ब जला देते हैं, जैसे आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो जब लाइट रात में जलती है तो वहाँ पर जो इंसेक्ट हैं लाइट की तरफ अटैक होते हैं और वहाँ पर जो है गिर के नीचे पानी पर केरोसिन होता है या फिर किसी इंसेक्टिसाइड को जब हम डालते हैं तो वहाँ पर वो पॉइजन के टच में आने के कारण वहाँ पर मर जाते हैं। तो लाइट ट्रैप भी दो प्रकार के आते हैं, एक तो बैटरी चलित वाले जो कि आजकल मार्केट पर काफ़ी आ रहे हैं, जो कि बैटरी से ऑपरेट होते हैं और सौर पैनल से ऑपरेट होते हैं, ठीक है। आपको बिजली की आवश्यकता उसके लिए नहीं पड़ती है, तो वो थोड़ा सा कॉस्टली पड़ते हैं। लेकिन यदि आपके खेत पर जो है, आपके फार्म पर बिजली की व्यवस्था है तो आप जो है डायरेक्ट लाइट से भी उनको अपने घर में ही बना के और उसको लगा सकते हैं, तो वो सस्ता पड़ता है आपको, ठीक है। तो लाइट ट्रैप की कास्ट जो है, बैटरी वाले की हम बात करते हैं तो लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये का एक ट्रैप पड़ता है, जो कि काफ़ी कॉस्टली होता है। लेकिन यदि आपके फार्म पर बिजली की व्यवस्था है तो आप जो है उसको सस्ते में भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो रहा दोस्तों लाइट ट्रैप। था पॉइंट दोस्तों fruit fly trap. तो fruit fly trep खासकर हम जब कद्दू वर्गीय सब्जी लगाते हैं, यानी कि बेल वाली जो सब्जी होती है हमारी, जैसे आपका कद्दू है, लौकी है, खीरा है, गिलकी है, तो इन फसलों में हम देखते हैं कि एक ही तरफ की एक फल मक्खी आती है जो कि पीले कलर की होती है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं इसको। वो जो है फलों पर जाती है और अंदर अंडे छोड़ देती है, वहाँ पर फिर एक इल्ली तैयार होती है और आपका पूरा जो फल है वो गल जाता है। तो इसकी एक लाइफ साइकिल होती है जो कि मैं पहले वीडियो में बता चुका हूँ, आप चाहें तो आई बटन पर जाकर उसको देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी हम शॉर्ट में बताते हैं। तो इस तरह गिलास में एक पात्र होता है ये, उसमें नीचे ये लगा होता है। इस, तो इसके अंदर दोस्तों इसके लिए एक ट्रैप होता है जो कि एक लकड़ी होता है, खड्डा होता है और उस पर एक गंध होती है, विशेष गंध होती है जो मक्खियों को अटैक करती है। इसके अंदर हम लगा देते हैं। इसके बाद ऐसा लगाने के बाद अपनी फसल पर जो है ऐसे टांग देते हैं, जो कि आपने मेरे पिछले वीडियो पर आपने देखा होगा। तो ये जो ट्रैप है ये आपको fruit fly trap के नाम से मार्केट पर आपको मिल जाएगी। उसके लिए आपको फसल चुनना पड़ेगा कि आपको किस फसल के लिए इसके लिए चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है ट्रैप का इस्तेमाल करके अपनी फसल को सुरक्षित कर सकते हैं। दोस्तों इस fruit fly trap का इस्तेमाल करके आप जो है फलों का गलना, खासकर हम देखते हैं खीरा में जो है फल काफ़ी गल जाते हैं, लौकी हमारी पूरी की पूरी ख़राब हो जाती है और हम स्प्रे भी करते हैं तो वो दवाइयाँ जो है हम इल्लियों पर तो कर देते हैं, मगर जो उसके जो एडल्ट होते हैं उस पर दवाइयों का असर नहीं हो पाता, क्योंकि वो जो है उड़ते रहते हैं, उन पर इंसेक्टिसाइड का असर नहीं हो पाता है। तो यदि आप fruit fly trap का इस्तेमाल करते हैं तो अधिकतर मैं आपको बता दूं कि मैं जितने बार भी खीरे की फसल लगाता हूं तो कम से कम 10 जो है मैं fruit fly trap का पहले ही, जब यानी कि फल आने के पहले ही आप यदि इसको लगा लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी फसल पर जो है fruit fly का अटैक होगा ही नहीं, ठीक है। आपको स्प्रे करने के लिए आवश्यकता बिल्कुल नहीं पड़ती, नहीं तो आप फिर डेलीगेट डालते हैं, बहुत महंगे आप इमामेक्टिन डालते हैं, काफ़ी प्रकार के इंसेक्टिसाइड इसका इस्तेमाल आप करते हैं, लेकिन फिर भी आपको कंट्रोल नहीं मिल पाता। उसका कारण यही होता है कि जो एडल्ट है वो आपके पकड़ में नहीं आ पाते हैं। Pheromone trap, sticky trap, light trap, सारे प्रकार के जो ट्रैप जितने प्रकार के मार्केट पर उपलब्ध होते हैं वो उनके बारे में हमने आपको जानकारी दी। यदि ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल यदि आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको fruit fly trap के बारे में जानकारी चाहिए हो तो आप इस वीडियो पर क्लिक करें और यदि आपको फ्रूट बोरर और स्टम बोरर जो कि बैगन पर आता है उसके लिए आपको जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो पर क्लिक करके ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।